राजकुवार वक्कण महानगर व्यापार मंडल अध्यक साहानपुर आज दीपावली की इस्तिती में ये महसूस किया जा रहा है कि पुराणी इस्तिती में लगबग 10 से 12 दिन दीपावली की दूम व्यापार ग्राक के रूप में बजारों में रहती थी जो अब सिमट कर 2 या 3 दिन की रह गई उस 2 या 3 दिन की इस्तिती में ये आखलन किया गया है कि आज ओनलाइन व्यापार बढ़ता जा रहा है उसी दर्ष्ट्री कोण से ग्रहाक का रुजान ओलाइन की तरफ बढ़ गया है उसी तरह सामाने व्यापार प्रभावित हो गया है पिछले वर्षों की दिपावली के मुकाबले इस बार व्यापार को करोण रुपय का फटका लगा है मैं समयता हूँ सेक्डो करोण रुपय का व्यापार साहरण पुर जिले में प्रभावित हुआ है पहले के मुकाबले बहुत कम रहा है इसकी वज़े सरकार की जो नीती है ऑल लाइन की उसका एक बहुत बड़ा कारण है जिससे ग्रहाक प्रभावित हो रहा है मोबाइल से उस नंबर को सेंड करके तुरंत उस चीज को अपने गर पे मंगा ले न ये कही न कहीं बजार सामाने ब्याजार को प्रभावित करने की इस्तिती है अगर मैं वहकल की बात करता हूँ फोर विलर टू विलर की बात करता हूँ तो निश्चित रूप से वो ओल लाइन की व्यवस्था संभव नहीं है इसलिए उसकी सेल में फरक नहीं पड़ा है लेकिन अगर मैं कपड़े की बात करता हूँ रेडिमेड की बात करता हूँ अगर केंडील आतिश बाजी और यहां तक की जितने भी जो पेपर डेकोरेशन के समान विगा करते थे वो दिपावली ने ओल लाइन के व्यवार के चलते प्रभावित हूए निश्चित रूप से उसमें बहुत फरक पड़ा है मैं समझता हूँ कि यहारे जो कपड़ा व्यवार के लोग है उस छेतर के अनेकों लोग बहुत सारे लोग जो कपड़े पे अपना लेंदेन किया करते थे वो भी व्यवार समझता हूँ सेकड़ों करोण रुपे जो का व्यवार सहाण पूर जिले में प्रभावित हूआ है केवल और केवल ऑनलाइन हो जाने से व्यवार का ग्राक का रुजान उस तरफ बढ़ गया है और समान्य थे आज आज आशदी भी अगर दवाई की इस्तिती होती है तो आप ऑनलाइन उसकी व्यवस्ता है आप online मगा सकते हैं ऐसी व्यवस्था से समानने व्यपारी, छोटा व्यपारी, मजला व्यपारी बहुत प्रभावित हो रहा है और बहुत बड़े नुकसान की तरफ बढ़ रहा है बिलकुल जिसे कहते हैं हमकी दूसरे शब्दों में हम ये कहना चाहिए कि बिलकुल जिसे कहें कि निचले स्थर पे गई है तो उसमें कहने में कई गई अत्性 शोक्ती नहीं होगी इस बार जो दिवाली का इस्तर गया है वो इतना नीचा गया है कि हर वेपारी बैठा हुआ ये सोच रहा है कि ऐसी दिवाबली हमारे जीवन में हमने कभी देखी नहीं है वज़ा है आप ये देख लीजिए वज़ा हम ये कहना चाहेंगे कि जो ओन्लाइन ट्रेट इस समय चल रहा है ओन्लाइन से वेपार इतना परभावित हुआ है कि उससे सभी दुकंदार तरस्त है ओन्लाइन में आपको इतनी सुविधाय कस्टमर को दी जा रही है कि जो दुकंदार दे ही नहीं सकता पॉसिबिल्टी नहीं है उसका रीजन ही है कि जो लोग ओन्लाइन बिजनस करते हैं वो बलक में इतना प्रडेक्ट उठा लेते हैं कि जो आम आदमी नहीं उठा सकता, आम दुकांदार नहीं उठा सकता, इस रिजन से जो वो rates, जो designing और जो वो काम दे पाते हैं, वो आम दुकांदार नहीं दे पाता, इसलिए विपार जो है नीचले स्तर पर जा रहा है, मैं ये कहना चाहूंगा, कि अगर विपार की दरश्टी से देखा जाए, तो कम से कम 50% विपार जो है, नीचे स्तर पर गया है,